देश तो राम के करीब जाने को आतुर हो रहा है, लेकिन विपक्ष जो है वो राम के विपरीत जाने को आतुर हो रहा है। ऐसा क्यों? प्रतीत ऐसा हो रहा है।
भाई आप विपक्ष को एक होने नहीं देते ना।
मैं उन्हें नहीं देता एक।
हाँ, उसमें आपकी भी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। युगों युगों तक जब इतिहास लिखा जाएगा तो amish devgan का नाम स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा।
क्यों क्यों?
दूसरी बात, जहां तक भगवान राम का प्रश्न है तो मैं तो बिल्कुल इसको साफ कर देना चाहता हूं, ना कोई लेकिन है, ना कोई बट है, ना कोई किंतु है, ना कोई परंतु है। राम हमारी आस्था के आधार हैं। राम के बिना भारत की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। राम के बिना जब भारत की कल्पना नहीं की जा सकती है तो भारत के लोकतंत्र की कल्पना कैसे की जा सकती है?
जी।
राम और, और amish devgan जी, ये बात मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं कि ये मेरा विचार है। भारत के संविधान के निर्माता डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, जब संविधान उन्होंने भारत को सौंपा है तो उस भारत के संविधान के पन्नों पर श्री राम के दरबार का चित्र अंकित है।
बात तो बड़ी सुंदर कर रहे हैं आप, लेकिन देखिए आपको मैं टोक रहा हूं बीच में 30 सेकंड के बाद ही, लेकिन बात तो इतनी आप सुंदर कर रहे हैं, लेकिन राम काज करीबे को लोग आतुर होते हैं, लेकिन आपके नेता जाने को ही आतुर नहीं है राम काज के लिए। गौरव भाटिया, कार सेवकों पर गोली चल जानी चाहिए थी, वो संविधान को बचाने के लिए हुआ, ये अब शिवपाल यादव जी भी कह रहे हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य तो कह ही रहे थे। क्या आपको लगता है कि आप लोग भी पॉलिटिकली राम नाम को पॉलिटिकली कैश करना चाहते हैं? माफी शब्द के लिए, लेकिन मैं बोल रहा हूं।
सबसे पहले तो सियावर रामचंद्र की, अब देखा आपने। और दूसरी बात मैं कहूंगा और बहुत सम्मान से कहूंगा, वो व्यक्ति, वो संस्था, कोई भी पार्टी ऐसी पैदा नहीं हुई है जो भगवान राम के नाम को कैश कर ले। ये तो भगवान राम की कृपा होती है तो पार्टी आगे बढ़ती है, 200 से 303 तक पहुंचती है और जनता की सेवा करती है और भगवान राम का आशीर्वाद मिलता है। नरेंद्र मोदी जी दो बार प्रधानमंत्री बने हैं, तीसरी बार भी वही बनेंगे, भगवान राम का आशीर्वाद है। आप याद करिए, वो मैं तस्वीर लेके आया हूं। दो भाई थे, नाम था राम और शरद कोठारी।
कोठारी बंधु,
गोली चलती है ना, अच्छे अच्छे पतलून गीली हो जाती है, दूसरी तरफ भागते हैं। और ये तो केवल दो हैं, ऐसे लाखों थे।
आदेश दिया, सपा की सरकार थी कि निहत्थे कार सेवकों पे गोली चला देना। ये भाई राम और शरद, क्या ऊर्जा थी, क्या जज्बा था, क्या समर्पण था राम मंदिर के प्रति। ये आगे बढ़ते रहे, गोली लगी माथे पे, गोली लगी सीने पे। और ये अयोध्या में लोग कह रहे हैं, जब वो गिरे तो उन्होंने सबसे पहले बोला मेरा जीवन धन्य हो गया क्योंकि भगवान राम ने मुझे भेजा ही था भव्य राम मंदिर बनाने के लिए। ये ये जो इंतजार है ना साढ़े पांच सौ साल का, ये एक और बड़ा संदेश देता है। तलवारों से इतिहास नहीं लिखा जाता है। सहिष्णु होना, अडिग होना, अटल होना, एक बार अगर कोई लक्ष्य देख लिया तो उसको प्राप्त करके चाहे जीवन ही क्यों ना देना पड़े, यह सुनिश्चित करना कि स्वर्णिम युग आएगा, भारत आगे बढ़ेगा। ये किसी ने किया है तो हिंदुओं ने किया है। मुझे गर्व है इस बात का कि मैं हिंदू हूं। देखिए, सकारात्मक चर्चा हो रही थी और यहां पे आचार्य जी हैं, आज ये मंच मिला है तो एक बात और कहूंगा, congress पार्टी का डीएनए जो है वो हिंदू विरोधी है, हिंदू आतंकवादी। अरे जिसने आज तक किसी चींटी को नहीं मारा उसको आतंकवादी बुला दिया तुमने। लड़के लड़कियां छेड़ने मंदिर में जाते हैं, क्या किसी की हिम्मत है? और बुरा लगेगा लेकिन कहना चाहता हूं, कोई कह सकता है कि लड़के जालीदार टोपी लगा के मस्जिद में जाते हैं और उसके बाद लड़कियां छेड़ते हैं? नहीं कह पाएगा। यह हिंदुओं को प्रताड़ित करने की बात है।
जी जी जी
और खड़गे जी ने कहा, ये मोदी जी अगर दोबारा आएंगे तो सनातन धर्म जो है वो मजबूत हो जाएगा। मैं आज इतना कहूंगा, इनके अंदर जो हिंदुत्व है, हिंदू की ताकत है, और ये जान गए हैं कि भारत में भगवान राम कण कण में है। मैं प्रणाम करता हूं कि congress पार्टी में रहते हुए ये जज्बा इनमें है, ये बहुत बड़ी बात है।
जी, नहीं, ये बहुत बड़ी बात आपने कह दी। अब मैं अब मैं राजकुमार भाटी के पास आता हूं। राजकुमार भाटी, उदयनिधि स्टालिन कहते हैं, इंडिया अलायंस के पार्टनर हैं, हम मस्जिद तोड़कर बनाए गए मंदिर के समर्थन में कभी खड़े नहीं हो सकते। आ, शिवपाल यादव कहते हैं जो गोली चली थी वो बिल्कुल ठीक चली थी, संविधान को बचाने के लिए चली थी और सरयू को लाल कर दिया गया था। क्या आपको लगता है कि बार-बार राम भक्तों पर गोली चलाने की बात को अभी भी बोलना, क्या आपको लगता नहीं है जख्मों को कुरेदना है? अगर आप राम मंदिर के न्योते को अस्वीकार कर रहे हो तो यह बोलने की आवश्यकता क्या है?
नहीं, अगर चर्चा में मैं इसका जिक्र करता गोली का तो तो हम दोषी थे। ये तो आप कुरेद रहे हो बार बार, आप दो बार कह चुके, बीजेपी के प्रवक्ता ने भी इसका जिक्र किया।
शिवपाल यादव का बयान है सर।
जब नहीं, उनसे किसी ने पूछा होगा, अब इस डिबेट में जब आप मुझसे पूछोगे तो मुझे जवाब देना पड़ेगा, वरना हम तो, हमारा तो एक ही स्टैंड है।
जी,
राम बहुत बड़े हैं इन चीजों से। आपने शुरू में कहा,
तो गोली क्यों चलाई?
अब मैं, अब वही तो बात आ गई, आप गोली से आगे ही नहीं बढ़ना चाहते, आप गोली पे ही केंद्रित करना, फिर हमसे कहते हो गोली का जिक्र बार बार क्यों करते हो?
नहीं, आप गोली को जस्टिफाई कर रहे हो सर।
गोली चलना और राम भक्ति दोनों अलग अलग चीज हैं।
कैसे राम भक्त पे तो गोली चली थी?
गोली चली थी देश के संविधान की रक्षा के लिए, देश के कानून की रक्षा के लिए, सुप्रीम कोर्ट के आदेश की रक्षा के लिए, और यह किसी भी सरकार का दायित्व बनता है, वो संविधान की शपथ लेती है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने राजस्थान में बहत्तर हिंदुओं को गोलियों से भून दिया था आंदोलन में, जो गुजर आंदोलन में, हरियाणा में जाट आंदोलन में ग्यारह जाटों को गोलियों से भून दिया था। आ, आप जो जो हमारे विरोधी हैं, चाहे वो राजनीतिक पार्टियों में है और चाहे मीडिया में है, वो बार बार कहते हैं सरयू का पानी लाल हो गया था, सरयू का पानी लाल हो गया था, इतना बढ़ा चढ़ा के पेश करते हैं और हमें खलनायक की तरह पेश करते हैं। पहली बात, मुख्यमंत्री कभी कोई मुख्यमंत्री गोली चलाने का आदेश नहीं देता है, संविधान में उसा यह अधिकार ही नहीं है। गोली चलाने का आदेश मौके पर मजिस्ट्रेट और कप, पुलिस कप्तान देते हैं, पहली बात।
बिल्कुल सही कह रहे हो। जी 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 जी
दूसरी बात, चौदह लोगों चौदह लोगों की मौत हुई थी अयोध्या में, दो लोगों की बाद में अस्पताल में हो गई थी, सोलह के अलावा सत्रहवां नाम आज तक कोई नहीं दे पाया। झूठ आप कितना ही बोलो, लेकिन दुर्भाग्य क्या है, जो अपरा, अपराध कर रहे थे, जो कानून तोड़ रहे थे, उन्हें तो महिमा मंडित किया जाता है, और जो कानून की रक्षा के लिए खड़े थे उन उनको खलनायक बताया जाता है। क्या किसी पुलिस वाले पर मुकदमा चला?
चलिए मैं उत्तर दे दूं।
क्या किसी न्यायालय में मुकदमा हुआ कि गोली गलत चली थी?
बिल्कुल सही बात।
क्या कोई जांच आयोग ने कोई रिपोर्ट दी कि गोली गलत चली थी?
मैं जानना चाह रहा हूं, आप बोल रहे हैं कि आपने, आपके अनुसार 16 कार सेवकों की आ, पुलिस की गोली, सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार 16 कार सेवकों की आ, जान गई, यही कहा ना आपने।
मेरे अनुसार नहीं, सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार। हाँ।
लेकिन मुझे बताइए कितने पुलिस कर्मियों को घायल हुए थे तब जब कार सेवकों पर गोली चलानी गई, चलानी पड़ी? लॉ एंड ऑर्डर का मामला था, आपने बोला डीएम फैसला लेता है, प्रशासन फैसला लेता है।